हाँ बेटाजी चलिए करते काम तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में कलम ने सम के ऊपर कुछ बाते देखी थी सम के ऊपर कुछ देख लिए थे आगे करते हैं सम के बारे में ही थोड़ा और जानने की कोशिश करते हैं सम के बारे में ही थोड़ा और जानने की कोशिश करते है ठीके बाद यह मालेजिये भाई मालेजिये मेरे पास एक एक स्प्रेशन दिया हुआ है इसे जनल ले फनी यहिं लेता हूं एक स्पोड़ी ओलमड़ से ऐसप्रेशन की मदद से में क्या करूँ मैं AP की Terms find out कर सकूँ कि वो AP की Terms हैं क्या समझ रहे हो आप मैं AP की Terms find out कर सकूँ अब ध्यान से सुनना अगर मुझे expression given है और मुझे AP की Terms find करनी है मान लीजिए मैंने N की जगा 1 डाना तो यह आया 1 का square plus 1 that is 2 तो S1 का मतलब क्या होगा S1 का मतलब होगा पहली term का सम और अगर मैं पहली term के सम्की बात करता हूँ तो पहली term का सम्की पहली term ही होगा तो मैं कह सकता हूँ, यह जो 2 है, यह किसके बराबर एक्ट्वल में, a1 के ही बराबर है, यह जो 2 है, यह किसके बराबर है, a1 के ही बराबर है, ऐसे ही अगर मैं इस expression में n की जगा पर 2 डालता हूँ, तो 2 डालने पर जो expression होगा, यह दिखेगा, 2 का square, plus 2, यानि कि क्या जगा, 4 plus 2, यानि कि 6 आ जाएगा, अब s2 का मतलब क्या होता है, s2 का मतलब आप जानते हो, s2 का मतलब होता है, सर, पहली 2 times का sum, s2 का मतलब होगा क्या, पहली 2 times का sum, यानि कि a1 plus a2, तो मैं इसको क्या बोलूँगा यहापे, यह क्या दे रख्खा है, आपको a1 plus a2 दे रख्खा है है इस पूरी चीज़ को अगर आप इस पूरी चीज़ को ठीको नेएफ डेया आए हैं से में देख के पिए सकते हैं कि ऐट मेल ए रिया सब्सक्राइब जानते हैं डिफ्रेंट सबाइख सकता हूं अब मैं AP लिख सकता हूं कि first term था 2 उसमें difference जोड़ा 2 यानि आगया 4 फिर 2 जोड़ा तो आगया 6 फिर 2 जोड़ा तो आगया 8 रहसे चलता जाए तो यह मेरे पास AP आगी तो कभी भी अगर हमारे पास sum का expression दिया होता है तो sum के expression में अगर आप 1 डालेंगे तो आपको पहली term का sum मिलेगा जो कि खुद पहली term ही होती है उसी परकार जब आप उसमें 2 डालेंगे तो आपको second term मिल जाएगी जो कि पहली दो term का sum मिल जाएगा जो कि A1 प्लस A2 होता है A1 आपने निकाली लिया था तो यहां से A2 भी आपके पास निकल जाएगी ठीक है बात यह एक और important बात पर मैं आप सब का ध्यान लेके जाना जाते हूं ध्यान से सुनिएगा अगर मैं ऐसा कर दू यहां पे ध्यान से कि देखेगा अलग से कर लेते हैं चलो को देखेगा ध्यान से मैंने कहा जब आप S1 निकालते हैं तो वो बराबर आएगा वन प्लस A2 के पहली दो को माइनस करों जैसे सेकिंड में सेंट मिनस करो तो है किसे बरबात है क्या ऐसे मैंने का оutto-3 मैंस करो ऊपर बो doesn't अगर आप इन दोनों को ध्यान से देखो, और एक जनरल फॉर्म क्रियेट करने की कोशिश करो, तो आप बड़े आराम से यहां पर क्या बता सकते हो, कि जो A-N होगा, अगर यहां पर 3 है, यहां पर भी 3 है, यहां पर भी 3 है, तो अगर यहां पर आपके पास 2 है, तो यहां क्या जाएगा, पिटा, N-1 आजएगा, समझ रहे हो बात ही है, क्लियर है, N-1 बना दे, क्लियर है बात ही है, जल्दी बोलो, ठीक है, तो N-1 इस तरीके से भी निकाली जा सकती, S-N-1, ठीक है, ठीक है, ठीक है, दुबारा सुन लो बेटा जिसको समझ नहीं आया, मैंने पहले क्या किया, S2 में से S1 को माइनस किया, जैसे ही माइनस करूँ एक कम हो रहा है, ठीक है, एसी जब यहाँ पर 3 आया, तो यहाँ पर भी 3 आया, और यहाँ एक कम हो गया, तो यहाँ पर अगर N आजाए, तो यहाँ पर भी N आएगा, और यहाँ पर एक कम हो जाए, ठीक है, तो यह expression लिखा हुए, N-1, ठीक है, इसका use कैसे कर सकते हैं, सर, यूज ऐसे कर सकते हैं जैसे अभी जो कोशन अमने लिखा था उसमें मुझे S N आपको याद हो क्या गिवन था N स्क्वेर प्लस N गिवन था यह S N मुझे गिवन था N स्क्वेर प्लस N मुझे वह कह देता कि भाई मुझे तो केवल सीधा जल्दी से बताओ कि दस्वी टम क्या आएगी तो आप जानते हैं कि आप दस्वी टम को अब ऐसे भी लिख सकते हैं अगर यहां तो यहां पर एक कम यहां पर एक कम करके आजाएगा अब S 10 क्या होगा यहां 10 डालो तो 10 का स्क्वेर प्लस 10 माइनस S 9 क्या होगा 9 का स्क्वेर माइनस 9 आजाएगा अब आप कर लो गया आगे सोर मुझे नहीं लगता मुझे आगे बताने की जुड़ता है बोलो सही बात है इस तरीके से जल्दी से भी आप आंसर दे सकते हूं कितने बच्चों को क्लियर हो गया यह वाली चीज़ जल्दी बोलो कि आपको क्लियर हो गई यह वाली चीज़ ठीक है उम्मीद करता हूं क्लियर हो गई हो चलो बहुत बढ़िया आगे बात करते हैं फिर यह एक नया आपके पास की जाई थी यह आप लोगों ने देख निश्त्वं चाहलो गए अगे बात करते है नेक्स्ट आपका क्zę BO Chris रेखन्हें और आपको कुशन किया हुआ हुआ है प्राइबर हेसिए प्राइब 43 ंट्पें 3 वो बराभर है उसी आपी में आंट्प संच की बिए डिन शो सम्ट आठ शो क्या करना है दें शो दार शो दार chop attempt अजिसम अब प्लस एंसम और सम अब प्लस एंड मसीस आपको शो करने है कि एम प्लस एंड मतुम्स के सलकिक घज़ा तोफिजा आये बरावर अब देखो करने का तरीका बहुत सिंपले है में देखो सबसे पहले क्या करेंगे समफ एंटम्स क्या होगा जल्दी फॉर्मला याद करो आपको किसर एंबाइटू साथ में आता था टू ए प्लस एम माइनस वन इंटू डी यह समका फॉर्मला था कलम ने सीखा था बराबर मैं आएगा बोलो जल्दी से किसके एंबाइटू यहां आ को निकालो दी को निकालो और फिर जो पूछया है हो सौल यग को अगर दो एक भेसदी डैटू होगा गला था यहां पर के दोवmee यहां हगी कि अभू तो यह से हमें कोई की कंदीशन निकालने और हो livre के कि फिर कि आएगा माइनस का एम डी यह तो इस तरफ आया है इधर कि आएगा ध्यान से देखो टू ए एन प्लस एन स्क्वेर डी पर माइनस का इतने में तो किसी बच्चे को दिक्कत नहीं आई हो ठीक है सब को मैं एक तरफ लाता हूं इसको इधर ले आता है अब देखना ध् सब्सक्राइब और यह चीज बराबर आगे जल्दी बोलो किया इस टैप पर आप सब पहुंच गयों जल्दी बोलो कि क्या आप सब इस टैप पहुंच गयो है कि आप सब इस्टेप पहुंच गयों है चलो वारी गुड पानी पीते रही है ना निम्भू पानी फॉर हेल्ठ होडरिंग बगैरा से बचेन निम्भू पानी पीते रहे है ना को विट से भी बचाता है चली तो यहां से अब मैं क्या कर सकता हूं पूरी एक्वेशन में आप ध्यान से देखो यहां पर भी M-N है यहां पर भी M-N है और इसके दो फेक्टर होते हैं उसमें बचे का कितना 2a? प्लस D, इसके दो फेक्टर थे, एक M-N और एक M-N, तो क्या बचे का यहाँ पर M-N, प्लस N? क्या बचे का यहाँ प्लस N? तो मैंने पूरे को डिवाइड करा दिया, बचे का M-N और मैंनस में यहाँ बचे का D, M-N हट गया, समझ रहे हो यह स्टेप कैसे आया यहां से यह वाला स्टेप कैसे आया समझ में आया कि आप पूरे को M-N से डिवाइड करा दिया बस अब यहां से आपका काम थोड़ा असान हो गया है इस चीज़ को अगर और आप D common लेके लिखें तो क्या लिखाऊ है 2A प्लस D common लिया तो आगया M-N-1 is equal to 0 यह condition आपके पास generate हुई समझ रहे हो यह condition आपके पास यहां से generate हुई बस इससे आगे तो इसका कुछ और किया नहीं जा सकता अब मैं वह सोचता हूँ जो मुझे निकालना था अगर आपको यहाद हुगा तो हमें question में निकालना था M plus N terms का sum 0 दिखाना यह देखो sum of M plus N term 0 दिखाना चलो एक बार लिखके देखते कि sum of M plus N आएगा क्या एक बार लिखके देख लेते sum of M plus N क्या आएगा तो आप जानते sum of M plus N अगर मैं लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा बोलो M plus N by 2 यहाँ N होता था N by 2 आता था अगर M plus N होता था M plus N by 2 आएगा साथ में क्या आएगा बोलो 2 A plus M plus N minus 1 into D कितनी बात सभी को clear होगी होगी अब मेरे को जल्दी से बताओ इस चीज की value आप लोगों ने उपर निकाल लिए इस चीज की value आपने उपर निकाल लिए कितनी आई है 0 आई है कि जल्दी बोलो इस चीज की value आगई है 0 और 0 into something क्या आएगा दौशें 0, so your answer is 0 जल्दी बोलो किंए Аप सबने कर लिया प्रूर आज आप सबने कर लिया या प्रूफ इस यल्दी से वाई लिक और नोट करो क्यों जल्दी से वाई लिक और नोट करो ति क्ये लिल नोट करो बेटा last step में मैंने इसकी value डाली है यह जो last step है ना इसमें मैंने इसकी value डाली है 2a plus m plus n minus 1 into d इसकी value कितनी आई 0 उपर निकाली ना देख उपर value आई 0 तो यह value 0 यहां डाल दी 0 से पुरा expression 0 हो गया 0 into something 0 होता है ना ठीक है clear चलो आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं उमीद करता हूँ यहां तक सभी बच्चों clear हो गया होगा एक और अच्छा question आपके सामने लाता हूँ चलो question है the sum of एक और अच्छा question है the sum of n the sum of n 2n and 3n terms the sum of n 2n and 3n terms of an ap of an ap the sum of n 2n 3n terms of an ap r r r क्या है भाई s1 s2 and s3 ठीक है जी जो n terms का समय उसे s1 से represent किया जो 2n terms का समय उसे s2 से represent किया जो s3 है वो किसको represent कर रही है 3n terms कर समको then prove that prove क्या करना है prove that prove आपको करना है भाई मैं दिखा लिखता हूँ prove that s3 is equal to 3 times of s2 minus s1 यह आपको prove करना है s3 is equal to 3 times of s2 minus s1 ठीक है जी तो कोई एक step हम prove करते है lhs या rhs में से किसी दूसरे के बराबर ठीक है चलो याद रखना s1 क्या है n terms का sum s2 क्या है 2n terms का sum करते हैं जर्डा कोशिश करते है क्या सब से पहले rhs को solve करते हैं इस इस side में तो आपको दिया हूए 3 times of क्या दिया है s2 s2 क्या था बेटप 2n terms का sum क्या था s2 की value लिखते है पहले S2, S2 क्या होने वाला है, 2N terms का सम्, यानि कि 2N by 2, साथ में 2A plus 2N minus 1 into D, ये value आएगी S2 की, कितने बच्चे सहमत है S value से, जल्दी बोलो किया आपको सही लग रहा है, कि S2 की ये value सही आ रही है, ठीक है, सबने y लिख दिया, ऐसे ही minus S1, S1 है, N terms का सम्, यानि कि N by 2, साथ में आएगा 2A plus N minus 1 into D, clear है, ये तो मैंने डाल दिया N की values, अब solve करने की कोशिश करते हैं, क्या-क्या आने वाला उसको देखते हैं, ठीक है भाई, solve करते हैं, देखो, तो इस 2 से 2 तो cancel हो जाएगा, तो overall 3 times of, यहां बच्चे का, N को जब 2A से कराओगे तो आएगा 2N square D, और N को जब अंदर कराओगे तो आएगा minus का N D, पहले N को मैंने अंदर सारी bracket से multiply करा दिया, ठीक है, ऐसी जब इधर minus का sign तो बाहर रख लो अभी फिलाल, N by 2 को 2A से कराओ, पहले N by 2 को 2A से कराओ, आपको क्या मिलेगा, N into A, क्योंकि 2 से 2 तो cut जाएगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि कोई बहुत भारी सा concept लग रहा हो, अगर क्यलकुलेटिव काम, अगर क्यलकुलेशन सही है, तो सब सही है, N by 2 को इससे कराओ, तो N a आगया, N by 2 को जब इससे कराओ, तो आएगा, N square D by 2, क्योंकि अपन में अपकी बाद 2 चल रहा है, N by 2 को इससे कराओ, तो minus का N D by 2, मल्टिप्लिकेशन आपको करनी पड़े ही, उसमें मैं कोई help नहीं कर पा हूँ, है न, मल्टिप्लिकेशन, इसलिए मैं कह रहा हूँ, बार-बार copy pen लेके बैठा करो, पर multiply साथ के साथ मेरे किया करो, जैसे मैं कर रहा हूँ, वैसी आप भी साथ साथ करते हो, ताकि कि किसी step का an, तो केवल एक an बचेगा, पहली बात हो ये, केवल एक an बचेगा, 2an था, यहां से an आ रहा था, एक an बचेगा, अब देखो, n² को देखो, n² कितने ह् यहां पे दो, n² है दो, और यहां पे कितना है, minus का half n², तो 2 में से जब आप हाफ टाओगे, 2 में से आप हाफ टाओ हुम्हीद करता हूं सबको क्लियर हुआगा थ्रीवाय столько यहां देको यह माइनस का ंडि है माइनस कघ्र1 में के तो माइनस वन में से आप हाफ जोडोगे तो माइनस का बचेसगा मैनेस का थैंच से यह तक पूर एकश्ण करके इतना अब देखते आगे के बना सकते और क्या बना सकता है जाँ आप णीब पूरे में आपसे और यह बहुत गृब होँड़ी बहूं कुरे से इंभी कोंद रहे है जाहरा रहे है तो थ्रीटों अन्वू वहार आया पूरे से N बाहर आया और नीचे LCM लेकर आपने वह LCM बाला चलो, LCM को अब अंदर ही रखते हैं ना, LCM को अब अंदर ही रखते हैं अंदर LCM लिया आपने इसका, ठीक है जी, यहाँ आजेगा 2 है, क्योंकि N तो बाहर आगया है, यहाँ पर क्या आएगा जल्दी बोलो, W plus 3 times of 2 तो ही पहरे से, N एक बाहर आगया N, D, minus N बाहर आगया, minus आगया D, N में बाहर ले आओ था परहले, याद रखना, N में बाहर ले आए था पहले, अब देखना दुबारा 2 को भी बाहर ले माहर ले ओ, यह जो 2 था, इसको भी आप क्या करो, बाहर ले मेंद त्री टाइमस ओफ एन अपॉन टू क्या गया थी टाइमस अफ एन अपॉन टू अंदर क्या आया टू ए प्लस डी कॉमन लिलो भाई इसमें से तो आएगा यह 3N-1 इंटू अब आप लोग मुझे बताओ कि क्या यह जो चीज है जो अभी मैंने लिखी है क्या यह जो चीज है यह 3 है क्योंकि स्ट्री क्या था 3N टामस का समझ जल्दी बोलो स्ट्री क्या था 3N टामस का समझ इसी के बरापर तो दिखाना था वही तो आगया 3N-1 इंटू तो आपने पूरा कोशन ध्यान से अगर देखा हो तो कैल्कुलेटिव है इसमें कुछ भी अलग नहीं है केवल कैल्कुलेशन प्लस माइनस LCM अगर वो लेने में आपको कोई दिक्कत नहीं है तब तो आप बढ़े असानी से इस कोशन को सॉल कर लोगे ठीक है जी चलो कोशन था ये स्क्रीन शॉट ले लो जिसने लेना हो जल्दी स्क्रीन शॉट ले लो फिर बाद में सॉल्व भी करके रहे हैं थीक है ये लो जल्दी से स्क्रीन शॉट ले लीजिए के लिए रहे हैं चलो आगे बढ़ता हूं भाई कि आगे बढ़ते हैं भी मिलखिए आगे आपका जो टाइट्ल है पहले वह लिखिए प्रॉपर्टी सोफ अर्थमेटिक प्रॉगरीश और है प्रॉपर्टी सोफ अर्धेमेटिक प्रोगरएश्व ताइटल है कि याanten प्रॉपर्टी होती है एपी की उस knowledge करते ठीक है देखो कि एक खास प्रोपर्टी है क्या कि अगर पूरी एपी में पूरी एपी में आपने कोई भी एक constant नंबर कोई भी एक constant नंबर पूरी एपी में एड़ दिया तब भी जो चीज नहीं बनकर आईगी वह एपी ही आईगी ज्यान से देखेंगा कैसे अगर आप पुराने सीक्वेंस में पुराने एपी में अगर आप पुराने एपी में क्या करें कोई भी नया इपनिया नंबर सबमें सेंसा नहीं कि पहले थो जोड़ेव भी करें किसी नॉन जीरो नंबर से तो भी क्या होगा जो नंबर आपके पास जो सीक्वेंस आपके पास आएगा वह अर्थमेंटिक जोगरेशन ही आएगा ठीक है बाद यह तो इसको लिख लेते हैं अंग्रेजी में थोड़ा सा है न कैसे लिखेंगे देखिए इस एक इफ और इफ आफ इस इस एफ किन आफ जिरो करेंगे नॉन जिरो कोंस्टेंट क्या किया जाएं ऐडिड या फिर सब् πॉट्रेक्टिड yaa-fir multiplied multiplied yaa-fir divide if a non-zero constant is added subducted multiplied yaa-fir divide yaa-fir divide in each term of ap in each term of ap then then resulting sequence then resulting sequence is also AP resulting sequence is also AP square पे नहीं भई सभी terms का square अपी में नहीं आएगा ठीक है clear करता हूँ सभी बच्चों को यह point clear हो गया होगा वह इस लो आ रही है आप ते जा जाएगी भाई नितिन तेरा network हम जो रहा है network सही करवा अपना हाँ बोलो यह लिखके बेजो अगर यह point clear है सभी को तो कि अगर AP की सभी terms को किसी एक non-zero number से हम multiply divide एड यह सब्ट्रेक्ट करें तो भी जो नया sequence आएगा वह एपी ही आएगा कोई पूफ कर सकते हैं कि अब कोई हम कर सकते हैं कि इस clumsy में मैं आपको इन इसी में आपको इसा अप यह को शेयर लग said कि आसे हैं ते सन्व화를 सब्सक्राइए जोड़ Jesús में जोड़ दिया सब्वहरं से junal अगर ने करने का मतलब कोई बागी नमबर ट्रक्शन कर चेक ऐसा कर एंग 28 अंघ कोई नबर जोड़ दिया मालो मेंस और मिन्स कैंफन में नमबर जोड़ है और ये अ कि पलॉस के फ्लस कर यहाँ ऐ प्लस के प्लस की मुलम वाट ऐसे आता रहे गा एगंगा एक दोनों का डिफरेंस देखेंगे अगर इसमेंशकों मैल गर यहां पर दिफरेंसटी आ है यहां पर भी लिए यह जो सामने आया वह भी क्या है एक प्रोग्रेशन ही है ठिक है बात पेटा फ्रेक्शन जोड़ो डेसिमल जोड़ो उससे फरक नहीं पड़ता नंबर की बात ह हो गई ठीक है किलियर है कि सभी को यह बाद कि सबको क्लियर है चलो सभी को बात क्लिए ये तो थी पहली प्रोपर्टि ऐमिद करतों شब को समझ आ गई होगी अब दूसरी प्रोपरटी एक एक भंपल दे दीजीए खैसांपल तो दी आ अना स्टार्टिंग लिए लिए उसके बाद देख लो कि क्या जो आ रहे है वह एपी है या नहीं अगर अगर कभी ऐसा हो गया तो क्लियर कि मल्टिप्लाइग का एक्जमपल देजिए देख भाई मल्टिप्लाइग देख ले अभी देख क्या बता हूं और इसमें बहुत सिंपल बात है तो 3579 जैसे यह है बोल किस नंबर से मल्टिप्लाइग करूं अपने मन में सोच ले किसी भी आगे बढ़ते हैं यह तो थी एक प्रपर्टी आपकी यह क्लियर हो गई आगे देखना ध्यान से मैं एक एपी लिखता हूं आपके समने टू फोर जिक्स एट टैन टूवलव फोर्टीन उस्टीन यह कोई एपी लिख विए ठीक है भाई यह कोई एपी लिख विए द्यान से सुनना मैंने क्या कहा कि एक काम करते हैं एपी में से दोड़ो तर्म छ फिर मैंने दो छोड़ दी यानि इन दोनों को छोड़ दिया तो क्या उठाई एट उठाई फिर मैंने दो छोड़ दी यानि इन दोनों को छोड़ दिया तो क्या उठाई फोटीन उठाई बोलो किलियर है क्या दो दो टम्स छोड़ दी मैंने छोड़ने के बाद क्या क्या टम से मार है बोलो डिफ्रेंट से मारह यहां पर भी डिफ्रेंस इसक्स है यहां पर भी सिक्सा आया यानिए कि अगर आप अर्थमेटिक progression में रेगुलर इंटरवल से रेगुलर इंटरवल से टम्स को पिक करें तो वह भी किसमें आएंगी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में ही आएंगे थीक है बात इये थीक है लिखें इंग्लिश में कैसे लिखेंगे इफ दा टर्म्स ओफ एपी दिखिए इंग्लिश में लिखें इफ दा इफ दा terms of an ap are chosen at if the terms of an ap are chosen at ap are chosen at regular interval chosen at kya bhai chosen at regular interval chosen at regular interval अगर ap की terms को आप regular interval पे पिक करें then resulting sequence is also ap then they form an ap then they form an ap then they form an ap तब भी वो क्या बनाएंगी arithmetic progression ही बनाएंगी ठीक है वीडियो किलियर नहीं है कि वीडियो और आवाज किलियर आ रही है बाकी बच्चे बताना भाई कि वीडियो और है उम्मीद करता हूं यह वाला पॉइंट क्लियर हो गया होगा सभी बच्चों को है कि ठीक है अगला पॉइंट लिखते हैं अगला भी बहुत शांदार पॉइंट है अगला भी पॉइंट जो है वो बहुत रशांदार है कि इन आफ अनाइट एपी है in अ फईनाइट एपी एक फाइनाइट ऑपी में जिसकी नंबर उफ टमस डिफाइन हो कितनी है दस से पंदराओ बिश सो आंजितनी भी हैं पर पता है कि इतनी है इंफनाइट नहीं है इन फाइनाइट AP in a finite AP लिखिये English में लिखिया न in a finite AP the sum of terms equidistant the sum of terms the sum of terms the sum of terms equidistant the sum of terms equidistant from equidistant from beginning beginning ki spelling आप लोग लिखिया from beginning and end is always constant is always constant अब आप पूलो के सर ये तो English में है हमें समझ नहीं आया हमें तो बता नहीं चला क्या बोल दिया ये इना finite AP the sum of terms equidistant from beginning and end is always constant कहानी का मतलब क्या है दियान से सुनिएगा AP ले ले लेते हैं अपन तो सबसे असान काम क्या है AP मान लो और उसे देख लो क्या हो रहा है दो छे आठ दस बारा 14 16 ऐसे लिए ठीक है जी मैंने आप से कहा आप लोग मुझे बताओ reply में भेजो कि पहली term का जो starting से पहली term है जो starting से पहली term है और जो पीछे से पहली term है इन दोनों का जोड़ कितना आ रहा है जल्दी बोलो जो starting से पहला है और जो पीछे से पहला है दोनों का जोड़ कितना आ रहा है दो जमाश सोला जोड़ने पर कितना आएगा बहुत मुश्किल कल्कुलेशन है लेकिन फिर भी आप लोग कीजिए ना अठार आएगा सभी बात है दो जमाश सोला जोड़ने पर अठार आएगा अब आप बताओ चार जमाश 14 जोड़ने पर कितना आएगा जो पहले से दूसरी और आखरी से दूसरी पहले से भी दूसरी आखरी से भी दूसरी समझ गए पहले से भी तीश्डी और आखीर से थीश्री उसका भी जोर कितना च्वदा ही आने वाला है पीडरी से थीश्री उसका कीटना आने वाला हैप है तो यान आप कि यही पूरी बात इंगलिश में लिखी विए जो स्टार्टिंग से हैं उन दोनों का ब्रम आएगा वह हमेशा कॉंस्टेंट बराबर आएगा जो आप इक्विडिस्टेंट टर्म्स उठा रहे होंगे ठीक है भाई है है चेलो आगे बात करते हैं इस प्रोपर्टि का आप शांदर किया दिया सकता है अगर आप धियाँ से देखें दो हैंना आपको कह देगा किसी ए- 1982 यह समझाए है और लास्ट अम्क फ्क चाली से इ फिर्स्ट पर यह नास यह फेस्ट अगर टम्स और रहा उण तो ले पर दिक्कत पड़ रही है और उसमें भी आएगा और बीट इसमें क्या अलग थोड़ी आजाएगा अगर चलो मैं बताई देता हूं पहले और वाले पर दिक्कत क्लिर कर देता हूं एक बाही कि अगर अब पहली और आखरी को जोड़ कितना आरहे जल्दी बोल पहली और तो आ गया ठीक है ए लियर और में भी बात वहीं है कोई फरक नहीं पड़ने वाला मैं आपको कोशन क्या बता रहा था कि कोशन कैसे हो सकता है एक एपी है जिसकी फर्स टम है और लास्ट टम है भी पहली टम है और आखरी यह बी और आपसे यह कहेगा उस एपी की ना उस पहले उस एपी की पांचवी टम और पीछे से पांचवी टम स्टार्टिंग से पांचवी और पीछे से पांचवी दोनों का सम बता दो समझने हो बात यह पहले से पांचवी और आखरी से पांचवी दोनों का सम बता दो तो क्या हो जाएगा एपलस भी जो पहले और आखर जो एक्वीदिस्टेंट फ्रोम बिगनग यानि शुरुवात से और शुरुआट से और पीछे से शुरुआट से और पीछे जोईडिस्टेंट रहे उनका सम हमेशा कॉंस्टेंट आएगा उम्मीद करता हूं यहां तक सबी बच्चों को सारी बात के लिए हो चुकी है कि ठीक है कि चलिए आगे बढ़ते हैं इसके आगे का कुछ पॉइंट और वह मैं आपको पहले लिखवा चुका था अगर आपको याद हो कि कोई भी एपी की अगर एनस्ट टर्म की बात करता है अगर हमारे पास गिवन है क्या मान लो गिवन है ए एन प्लस बी है ना एन प्लस भी ऐसा गिवन है यह कुछ और ले ले लेते हैं अगर एपी की जो हमान लेते हैं क्या दी हुए हमें क्यापिटल ले लेते हैं क्यापिटल एन अग्लस भी तो मैंने आपको लिखवाई थी यह प्रॉपर्टी कि यह यह पी की एनस थ्म है वह हमेशए लिंचा ली नियर आती है यह तो अधिक लिखवा दीती है ना और साथी साथ जो यह एन का कोफिशन्ट होता है यह आपका होता है कि यह बात भी आपको पैले दिन शायद बता चुबात जला आएंन का को अफिन्त होता है यह बात पैले दिन आपको बता चुब्स होत था ठीक है यह तो एन एत्थ ठाम की बात ओग ऐसी जो समकरेस्ट एक्सप्रेश्ट इ corrections वो कैसा आता है वो इस परकार की form का आता है a n2 प्लस बी एन समझे रहें समका जो अभी तक आपने expression देखें ध्यान दीजिए constant टम नहीं आती है उसमें अभी तक जितने आपने समके expression देखिए याद कीजिए उनको constant टम नहीं आती है ठीक है जी और है jetीक का ती बिल्कुलों कोडिटी और mü canisen गौ curriculum याद रुकियेगा हाटै को ठीक है मेरे भाई ठीक है और इसमें यह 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 जो यह ठेस 담-डिफ्रेंट इसमें डिफ्रेंस होता है वह किसके बराबर होता है दिहान कि लिए, कर लिए इस जल्दी बोलो, कि ये तीन टरम अगर एपी में है अगर ये तीन टरम's एपी में हैं तो मैंने क्या लिखुआ था कि B minus A difference बराबर difference यानि C minus B पहले इसको इसमें से minus किया इसको इसमें से किया यह दो difference बराबर हो गया B को आप एक तरफ ले आए तो 2B बराबर में A plus C यह condition मैंने बोली थी AP के लिए होती है अगर ABC AP में है तो 2B बराबर A plus C होगा ABC अगर AP में है तो 2B भी बराबर A plus C होगा यह याद रखेंगे ठीक है के लिए लास्ट पॉइंट इससे पिछले वाला यह वाला हमने इसमें बात करी थी अगर आपको याद हो अगर आपको याद हो कल कुछ expression भी पढ़े थे हमने जो जनरल expression पढ़े थे अगर AP के सम की अगर हम बात कर रहे हैं कुछ जनरल expression कल पढ़े थे जैसे कि आपको याद हो कि सम आफ कि इस टर्म ज्यादा हो तो सर ज्यादा मतलब अब एंट टम्स ही तो होती है जिस अब अन कीतना भी हो सकते हो तो उस पर डेपेंड करेगा जिशλάक को farmingने Office डी hedge सम और और हम आपको याद होगा कल आया था और अमबश्रियों एनप का भी देखा था अगर आपको आपको यदू रहर साथा एक एन डी स्वाल तो जो difference स्टाहे इन का इन सेरीयिस का वह हमेशा इसका डबल आता यानि कि तू हाएगा वन का डबल ड़्टो यहां पर में difference कितना एगा तू आएगा यात करो और और नमबर के बीच का difference ऑट यह एवन नमबर के बीच का difference टुई तो हता था बोलो जल जल्दी से आगे बट रहा हूं अब यह वाला पॉइंट आप सबने लिख लिए होगा मैं उम्मीद कर रहा हूं उसके बाद आज जो हमने स्टार्टिंग ही करी है जिस पॉइंट से वह पॉइंट भी इसी में जोड़ देते हैं आज आपको याद होगा अभी स्टार्टिंग हमने करी थ जाएगा ठीक है भाई सारी प्रोपर्टी उम्मीद कर रहा हूं सभी बच्चों को क्लियर हो गई होंगी है ठीक है कि चलो एक क्वेशन आपको देते हैं आप करने के लिए अगर हम एसन के फॉर्मॉला को ब्रेकर तो उससे कोफिशन्ट ऑफ एन स्कूर्ड डिफरेंस आता है कि कोफिशन्ट ऑफ एन स्कूर्ड डिफरेंस आता है कि सब्सक्राइब को तरी बात कि अगरे अगरे चलो एक कोशन करते है अ कि चलो बाइव एक क्वेशन करो जल्दी से सभी बच्चे की ग्याद कीजिए अगर 2K प्लस 7 2K प्लस 7 6K माइनस 2 6K माइनस 2 2K प्लस 7 6K माइनस 2 and 8K माइनस 4 R in AP जल्दी से सॉल कीजिए 8K माइनस 4 R in AP तो आपको बताना है कि K की वेल्यू क्या आएगी जल्दी सॉल करो जल्दी सॉल करो एक बार जल्दी सॉल करो जल्दी सॉल करो काफी बैचों का अंसर आ गया है हाँ आजी तो होगा क्या अगर यह तीनों एपी में है तो बीच वाली और डबल डाइड ट्वाइस वी पैसे अगरो ना एदिया वभी दिया तो क्या होगा ट्वाइस ऑफ फ ढूफ्फ बराबर होगा किसके ए प्लस ही के कर ज़ोंत ट्वाइस वी कितरा है ऐगा ट्वाइस इसे च्पे माइनस टू बराबर एपलस यानि टू के अब उपस उपस यह मेरे से क्या दब गया है एक मिन रुको भाई हाँ चलो शुगर है हां क्या टू के प्लस सैवन प्लस सी की जगा जगा एट के माइनस फूर ठीक है तो कितना आजे गई बारा के माइनस चार इसी कॉल टू कितना आगया चार आठ रदो दस दस के प्लस तीन ठीक है भाई सबको एक तरफ लाओ तो आगया टू के बारा मेंसे दस के टू के और उदर आगया साथ तो के की वेल्यू आ रहे है कितनी साथ वाय दो क्या सही आई यह जल्दी बताना क्या आपकी क्याऊ इई यह आ रही थी के की वैल्यू सेवन भाइट वाई ने अजी को किये की वैल्यू सेवन बैट वाई तू आ रही है हाँ थी का सब्द्様 ही होगी आ यह च captain कि वहां सभिए India हो श्याओ बहुत सभीने आत नियुक्त स्भाय उना गाहा है गाले कि अच्छ आगे बात करते हैं भाई आगे बात करते हैं आगे बात करते हैं एक मिन्ट रुको बस मैं देख लोगे बर सारी प्रोपर्टी हमारी खत्म हो चुकी है आगे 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 चलो कि एवन डी के साथ निकल सकता है हो जाएगा भाई उससे भी हो जाएगा वही प्रोपर्टी यूज़ करिए साहिल और नितिन दोनों ने सही का है अच्छ चलो यूश प्यूश तेरा कोई डाउट थैयार शायद यूश राज तेरा यह डाउट था कि जब एसन का एक्स्प्रेशन लिखते हैं तो उसमें आजएगा जब मल्टीप्लाइब कराऊगे एन क्यूकि टू से टू कटेगा एनब एक टूबस से कराऊगए तो कितना है एन स्क्वेर डीबाइटू और माइनस एंडीवाइटू बहुत हुत सही बात है सही लिखाए अच्छा तो यहां से अकर आप देखो एन स्क्वेर का जो कोफिशेंट आ रहा है वो आ रहा है डी बाय टू एंस्क्वेर का जो कोफिशेंट आ रहा है उसका डबल आपका डिफरेंस होगा एंस्क्वेर का जो कोफिशेंट आएगा उसका डबल इसका डबल आपका डिफरेंस नहीं होगा अगर जब इसका डबल करेगा तो डिफरे पर आजाएगा किलियर कि वही बात हमने बोली थी कि एन स्वेर का जो कोफिशेंट होता है उसका डबल हमारा डिफरेंस होता है अब बता किलियर हो गया कि प्रोपर्टी जल्दी बोल जल्दी बोल चीक के कलियर हो गया गुड आगे बढ़ते हैं यह ना एक आदा कोशन और करते हैं आपका किसी का डाउट भी था शायद किसी बच्चे का मुझे बताना जरह कि आप लोगों के डाउट जो एंसी आटी वा फाइव.टू में डाउट है जल्दी बोलो पांच पॉइंट धो में किसी बच्चे का डाउट है हाँ आवई है नो डाउट अनुराग कुमार यह से लिख रहा है नो लिख रहा है मुझे संबन गें अच्छा पांच दो एक अलग है यह अनुराग कौन सा डाउट है बटा 5.2 में कॉन साड आउट है 18th question तो ने मेरे पास WhatsApp पर बेज आता था ना एक मिन रूप एटीन्त कोशन जो एक बार वो देख लेते हैं ना सब्सक्राइब करते हैं एटीन्त कोशन एंड सी आटी कह रहा है दा समों फोर्थ एन एट्थ तम अफ एन एपिस 24 चौथी टम का और आठवी टम का जो सम है हो कितना दे रखा है 24 तो यह दे रखा है ठीक है एंड सम उफ सिक्स्थ एंड टेंथ टम इस फॉर्टी फॉर्टी टम का और दसवी टम का जो सम हो कितना दे रखा है आट्थ एट को लिखेंगे एप्लस ट्रीडी एट को लिखेंगे क्या एप्लस सेवंड़ी टे एट को लिखेंगे एप्लस सेवंडी पराबर में किसके आगे 24 सही बात है ऐसी A6, A6 को लिखेंगे A plus 5D, A10 को लिखेंगे A plus 9D, पराबर में आ गया 44, बस दो equation आगी, उपर वाली equation क्या आई है, उपर वाली A2 है, प्लस 7 और 30, 10, एक तो ये equation आगी, और नीचे वाली equation क्या आगी, A plus A आगया 2 है, 5 और 9 हो गया, 14, बस अब दोने equation को माइनस कर दे, व या ठीकए बाद, बन गया था, अजे, बन गया था, बन गया था, पूब बता देता, हैना, चलो, आज यहीं तक कर रहे हैं वही, clear, आज यहीं तक कर रहे हैं कुछ बच्चो को, मैंने बोला है कॉल करने के लिए, एक तो उनमें साहिल है, हैना, दोनों धक्ष हैं इनको मैं ने बोला है और दो बच्चे और थे साहिद दक्ष और मनीश एंड आरे सुमन आप लोगों ने चार बजे के बाद भाई कॉल करना है कि क्लियर आप लोगों से कल